नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको एक ऐसी चीज़ बताने वाला हूं जिसको अगर फॉलो करेंगे तो दोस्तों आप trading में एक महारथी हो जाएंगे। दोस्तों वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, वीडियो को अगर पसंद ना आए दोस्तों वीडियो तो डिसलाइक करके ज़रूर जाना। दोस्तों हम बात करते हैं कि दोस्तों मैं सबसे पहले दोस्तों स्टेप बाय स्टेप आपको लेके चलता हूँ। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर आपको नज़र आ रहा है अड़तालीस दो सौ का कोई भी एक ऑप्शन है, इसको दोस्तों हम पुट साइड में भी बाय कर सकते हैं, कॉल साइड में भी बाय कर सकते हैं, पुट साइड में भी दोस्तों सेल कर सकते हैं एंड कॉल साइड में भी दोस्तों इसको सेल कर सकते हैं। जब दोस्तों अड़तालीस दो सौ का कोई भी कॉल ऑप्शन है दोस्तों, इसको मैं ओपन करके देखता हूँ। जैसे मैंने इसको ओपन किया, अब इसके पास दोस्तों दो ऑप्शन लिख के आते हैं, एक इसको बाय करते हैं। दोस्तों अब सबसे पहले बाय करके देखते हैं। जैसे मैंने बाय पर क्लिक किया दोस्तों, इसको ख़रीदने के लिए इसका एल टी पी प्राइस दोस्तों दो सौ बयालीस रुपये चल रहा है और यहाँ पर दोस्तों इसकी रिक्वायरमेंट है एक लॉट ख़रीदने के लिए दोस्तों छत्तीस सौ बयालीस रुपये। यानी जब हम इसको दोस्तों intraday में दोस्तों अगर हम बाय कर रहे हैं तो दोस्तों छत्तीस सौ बयालीस रुपये दोस्तों इसको हमें पे करना होगा, तब दोस्तों ये लॉट हम एक लॉट इसका ख़रीद पाएंगे। इसी तरीके से अगर हम इस कॉन्टैक्ट को अड़तालीस दो सौ कॉल को दोस्तों हम सेल करते हैं तो सेल करने पे दोस्तों हमें कितना पे करना पड़ेगा उसको देखो देखो दोस्तों हमें सेल करने पे एक लॉट हम अगर सेल कर रहे हैं तो दोस्तों छियानवे, ये छियानवे हज़ार दोस्तों हमें छियानवे हज़ार एक सौ नवासी रुपया दोस्तों यहाँ पर हमें इसको देना पड़ेगा, तब दोस्तों हम इसका एक लॉट दोस्तों हम बेच सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर बड़े प्लेयर्स कौन हुए जो ज़्यादा पैसा लगा रहे हैं दोस्तों, मार्केट उनके अकॉर्डिंग चलेगा या फिर आप जो कि स्मॉल रिटेलर ट्रेडर हैं जो कॉल ऑप्शन को बाय करते करते हैं उनके अकॉर्डिंग चलेगा। ऑब्वियसली दोस्तों जो ज़्यादा पैसा निवेश कर रहा है मार्केट उसके अकॉर्डिंग चलेगा। तो दोस्तों मेरा कहने का मतलब ये है कि अगर आप trading कर रहे हैं तो दोस्तों सबसे बेसिक चीज़ को दोस्तों आप समझ लीजिए, ये trading का सबसे बेसिक कॉन्सेप्ट है जिसको दोस्तों समझने के लिए आपको एक फुल वीडियो देखनी पड़ेगी और दोस्तों डीप तरीके से इसको समझना पड़ेगा। हमें हमेशा दोस्तों किसी भी चीज़, जैसे कि यहाँ पर हम बाय कर रहे हैं इस कॉल को, ये है बैंक निफ्टी अड़तालीस सौ का पीई। दोस्तों हम पीई को दोस्तों हम बाय कर रहे हैं तो दोस्तों यहाँ पर पैंतीस सौ बावन रुपये का दोस्तों यहाँ पर हमें पे करना पड़ेगा। अगर हम इसी कॉन्टैक्ट को दोस्तों हम सेल कर रहे हैं तो दोस्तों हमें कितना रुपये पे करना पड़ रहा है, तिरानवे हज़ार रुपये दोस्तों यहाँ पर पे करना पड़ेगा। इसी तरीके से दोस्तों जो ज़्यादा पैसा लगा रहा है दोस्तों वो होता है बड़ा प्लेयर। जो हम, हम, हम मैं और तुम हैं दोस्तों, हम करते हैं ऑप्शन बाइंग, तो हमें दोस्तों बहुत छोटे प्लेयर जो हम, अब दोस्तों हम इसमें देखते हैं कि हमें यहाँ पे trading कैसे करना है। हमें यहाँ पे trading करना होता है कि दोस्तों ओ आई ओ आई है ना, ये ओ आई लिखा है, ओ आई लाख में, ओ आई दोस्तों अदर ऐप में भी दोस्तों ओ आई डाटा निकल के आता। ओ आई डाटा नहीं बताता है कि यहाँ पर इस ऑप्शन पे बायर्स में और सेलर्स में कितना दोस्तों इंटरेस्ट दिखा रहा है, कितने कॉन्ट्रैक्ट दोस्तों यहाँ पर ओपन इंटरेस्ट का मतलब होता है कितने कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पर ओपन है। इन दोनों को देखकर दोस्तों हम डेटा निकालते हैं, उसके बाद दोस्तों हम trading करते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको डीप वीडियो देखनी पड़ेगी जो मेरे चैनल पे अपलोड है, उसको देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आप फाइंड कर सकते हैं कि, कि किस तरीके से हम ओ आई डाटा पे trading करते हैं। तो दोस्तों सबसे बड़ी बात यह है यहाँ सीखने वाली कि अगर हम बड़े ट्रेडर को साइकोलॉजी को समझ के दोस्तों हम trading करते हैं तो दोस्तों हमें प्रॉफिट होने से कोई नहीं रोक सकता। क्योंकि दोस्तों सबसे पहले ये देखिए कि जो सेलर्स हैं, सेलर्स दोस्तों बेच रहे हैं तो दोस्तों किस जगह पे बेच रहे हैं उसके अकॉर्डिंग दोस्तों ट्रेड बनाओगे ना दोस्तों तो आपको प्रॉफिट होने से कोई नहीं रोक सकता। अपने दिमाग में बिठा लीजिए कि सबसे बड़ा इस trading की दुनिया में सबसे बड़ा जो प्लेयर है, बिग प्लेयर बोलते हैं दोस्तों, ये होते हैं दोस्तों, इनको हम ऑपरेटर बोलते हैं दोस्तों, ये होते हैं दोस्तों सेलर्स। अगर हम सेलर्स के अकॉर्डिंग दोस्तों, सेलर्स के माइंड सेट के अकॉर्डिंग दोस्तों हम trading करते हैं तब दोस्तों हमें प्रॉफिट होता है। इसीलिए तो कहते हैं दोस्तों कि जब भी सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस आते हैं तब जाके हमें ट्रेड लेनी चाहिए। सपोर्ट और रेजिस्टेंस पे ब्रेकआउट एंड ब्रेकडाउन होते हैं तब जाके ट्रेड लेनी चाहिए। Supply zone and demand zone पे दोस्तों हमें ट्रेड trading करनी चाहिए, हमें हर जगह trading नहीं करनी चाहिए। दोस्तों आई होप आपको ये इन्फॉर्मेशन सही लगी होगी और इस इन चीज़ों को सीखने के लिए दोस्तों आप अपना समय दोस्तों फुल वीडियो पर दे सकते हैं। ये एक छोटा सा वीडियो था आपको समझाने के लिए। इस कॉन्सेप्ट, ये कॉन्सेप्ट काफ़ी बड़े बड़े कॉन्सेप्ट हैं, इनको दोस्तों चार पाँच से बार आप देखेंगे ना तो दोस्तों ये कॉन्सेप्ट आपको ईजिली समझ में आ, आ जाएंगे। दोस्तों फुल वीडियो देखिए एंड समझिए, तभी जाके दोस्तों trading में अब आप अपना अगला कदम बढ़ाइए। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो आप तक पहुंच जाए।